दोस्तों, shark Tank India का तीसरा सीजन चल रहा है और इस सीजन में हमें सबसे ज़्यादा इनोवेटिव प्रोडक्ट्स तो देखने को नहीं मिले, लेकिन हाँ, shark के बीच जुबानी जंग जरूर देखने को मिली। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gossipwali Gallery में। Shark Tank India के लेटेस्ट एपिसोड की बात करूँ, प्रांजल सिन्हा, अक्षता मैत्री और विक्रम कुमार एक अनोखा प्रोडक्ट लेकर आए। Shark Tank India में अपना ऑनलाइन विवाद समाधान प्लेटफॉर्म पेश किया, जिसका काम बड़ा ईजी था। इस प्लेटफॉर्म की मदद से लोग कोर्ट के बाहर अपने लीगल मामलों को निपटा सकते हैं। पिचर्स ने इस प्लेटफॉर्म के लिए एक परसेंट इक्विटी के बदले एक करोड़ रुपए की डिमांड कर दी। अमन गुप्ता, नमिता थापर ने पिचर्स को एक ज्वाइंट ऑफर किया। इसके साथ ही अमन ने कहा, इस बड़ी एमएनसीज के लिए काम कर रहे हैं और पिछली चौदह तिमाहियों में उन्हें हैंडल कर रहे हैं। बाकी चीज़ों को छोड़कर हमें टेबल पर लाएंगे। और शादी डॉट कॉम के फाउंडर अनुपम मित्तल ने अमन गुप्ता पर थोड़ा सा एक तंज कसा। वो ये था कि नेटवर्क इफेक्ट bussiness है, ये कोई ऑडियो स्पीकर बेचने का धंधा थोड़े है। इसके बाद अमन गुप्ता थोड़ा सा नाराज हुए। उन्होंने प्लेटफॉर्म फाउंडर से कहा कि उन्हें shark के साथ डील करनी चाहिए जो चीज़ों को शांति से डील करता हो। इसके बाद रितेश अग्रवाल ने इस डील को ज्वाइन कर लिया। वहीं अगर हम बात करें रितेश, अमन और नमिता ने फाउंडर्स को डेढ़ परसेंट इक्विटी के लिए एक करोड़ रुपए का ऑफर किया, जिस पर बात तो बन गई। डील फाइनल होने के बाद अमन गुप्ता ने कहा, कोई बोलता है मैं टेक का किंग हूँ, ओहो, हमें बुरा लगा उनके लिए। बता दें, Shark Tank India का तीसरा सीजन चल रहा है और सीजन की शुरुआत जो कि बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को हुई थी, इसमें एमक्योर फार्मास्यूटिकल्स की executive director Namita Thapar, board के फाउंडर अमन गुप्ता, लेंसकार्ट के को फाउंडर सीईओ piyush bansal, Shaadi dot com से फाउंडर अनुपम मित्तल और शुगर कॉस्मेटिक की सीईओ vinita singh मौजूद हैं। वैसे इस जानकारी को पसंद उम्मीद है कि आपको आया होगा, तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करने के साथ अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल Gossipwali Gallery सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।